हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका इंटरव्यू Classes में। अब हम डिस्कस करेंगे हमारी जो बुक है हमारा अतीत भाग तीन, उसके चैप्टर नंबर सेकंड को। फर्स्ट हम डिस्कस कर चुके हैं, इससे पहले हमारा राजस्थान किताब हम पूरी कर चुके हैं और आपके जितने भी मॉडल पेपर हैं उन सब का सोल्यूशन भी डाला जा चुका है। अगर वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है ना। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के हिसाब से। अगर आपको आते हैं तो यहाँ से प्रैक्टिस करिए और नहीं आते हैं तो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ से फिर बाहर जाने वाला है नहीं कोई क्वेश्चन, ठीक है ना। चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। पहला प्रश्न है, मुगल बादशाहों में आखिरी शक्तिशाली बादशाह कौन थे? तो आप कहोगे लास्ट जो शक्तिशाली थे ना वो औरंगजेब, ठीक है ना, ब ऑप्शन करेक्ट। फिर है ईस्ट इंडिया कंपनी कब स्थापित हुई थी? आपको बताना है स्थापित हुई थी कब, ठीक है ना। आप कहोगे सन सोलह सौ ईस्वी में, ओ ऑप्शन हो गया करेक्ट। फिर है समुद्री मार्ग से भारत की खोज किसने की? अब भारत तो कहीं खोया था नहीं, ठीक है ना, तो यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। भारत के लिए जो समुद्री मार्ग है ना उसकी खोज की थी, और वो किसने की थी? वास्को डिगामा ने, ठीक है, ओ ऑप्शन करेक्ट कर दोगे। पहले इंग्लिश फैक्ट्री किस नदी के किनारे शुरू हुई थी? तो ये कहाँ पे हुई थी? हुगली नदी के किनारे, ऑप्शन स करेक्ट होगा। फिर देखिए सिराजुद्दौला कहाँ के नवाब थे? तो आप कहोगे सिराजुद्दौला जो थे वो आपके थे बंगाल के नवाब। खालजी की मृत्यु के बाद बंगाल के नवाब अली ताकत दिखाने लगे, नवाब ताकत दिखाने लगे तो औरंगजेब, ठीक है, औरंगजेब की मृत्यु के बाद यहाँ के नवाब थे वो पावर में आ गए। फिर है सत्रह सौ छप्पन, यहाँ पे लिखना है, मतलब हो गया कि सत्रह सौ छप्पन में अली वर्दी खान की मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने, ठीक है ना। सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब कब बने? सत्रह सौ छप्पन में। हैदर अली और टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे? मैसूर के। लॉर्ड हेस्टिंग्स के नेतृत्व में सर्वोच्च की एक नीति शुरू की गई। पहली इंग्लिश फैक्ट्री सोलह सौ इक्यावन में हुगली नदी के किनारे शुरू हुई। अब मिलान है, मिलान वाले देखिए। फरमान, फरमान का मतलब होता है एक शाही आदेश। वास्को डिगामा, तो इसने क्या किया था? ये खोजी यात्री था। बक्सर की लड़ाई ये हुई थी सत्रह सौ चौसठ में। मैसूर, शेर अ मैसूर, ये कौन? टीपू सुल्तान। और कन्फेडरेसी का मतलब होता है गठबंधन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपको सत्य असत्य बताना है। सन सोलह सौ में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने चार्टर अथवा इजाजतनामा हासिल कर लिया था, सही बात है।
सोलह सौ छियानवे तक कंपनी ने आबादी के चारों तरफ एक किला बनाना शुरू कर दिया, करेक्ट है। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में कंपनी तथा बंगाल के नवाब में टकराव काफ़ी बढ़ गया, गलत। अलीवर्दी खान की मृत्यु के बाद टीपू सुल्तान बंगाल के नवाब बने, गलत, क्योंकि कौन बने थे? सिराजुद्दौला। प्लासी की जंग भारत में कंपनी की पहली जीत थी, बिल्कुल सही है। प्लासी के युद्ध में ही अंग्रेज पहली बार जीते थे, ठीक है ना। अगला देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी को प्राप्त चार्टर यानी इजाज़तनामा से क्या आशय है? इसका मतलब ये था, चार्टर से आशय था कि इंग्लैंड की कोई और व्यापारी कंपनी पूर्व में ईस्ट इंडिया कंपनी से होड़ नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि ईस्ट इंडिया कंपनी ही राज करेगी, ये था अपने चार्टर। नेक्स्ट है, वाणिज्यिक से आप क्या समझते हैं? वाणिज्य से मतलब होता है कि बाजार में व्यापार से मुनाफा कमाना, ठीक है ना। भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज कब और किसने की? तो ये वास्को डी गामा ने की थी, और कब? चौदह सौ अट्ठानवे में। फिर है, भारत में पुर्तगाली ठिकाना कहाँ था? तो ये था गोवा में। वो पुर्तगाली जो थे वो गोवा में थे, ठीक है ना। फिर लास्ट क्वेश्चन है अपना, अंग्रेज किस मार्ग से आए थे? तो अंग्रेज कैप ऑफ गुड होप जो दक्षिणी अफ्रीका में है वहाँ का चक्र लगाकर चक्कर लगाकर हिंद महासागर पार करके भारत आए थे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बेहतरीन ढंग से पढ़ते रहिए। गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।